Morning friends. तो फ्रेंड्स अभी जो है मैं एक Haul करने वाली हूँ, तो आपको दिखाती हूँ। ये एक बॉक्स है और इसके अंदर जो है Amazon के इस बॉक्स के अंदर बहुत सारा सामान आया हुआ है जो कि मैंने निकाल भी लिया है। और इसमें सबसे पहले आपको छोटी छोटी चीज़ें जो है वो निकाल ही लूँ। चार पांच चीज़ें इसी बॉक्स के अंदर इन्होंने भिजवा दी हैं आज इकट्ठे। तो पहली चीज़ जो है Amazon की मैंने मंगाई है वो है ये फ्रिज के लिए एक बास्केट, क्योंकि जो टमाटर हैं वो मेरे हमेशा इधर उधर हो जाते हैं, ये इसमें से अलग पड़े रहते हैं तो काफ़ी ऊपर जाए यहाँ से, इसमें अगर पड़े रहते हैं अलग से तो काफ़ी टाइम जो है वो टमाटर चल जाते हैं। और तो ये जो है बास्केट फ्रिज के लिए मैंने मंगाई है। इसमें वेजिटेबल्स, फ्रूट या फिर टमाटोज़ रखने के लिए फ्रिज के अंदर, तो काफ़ी बढ़िया है। इन सब सबके जो लिंक है और प्राइस है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी और आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो ये Nayasa की ही है ये बास्केट। तो ये कल मैंने जो है डील में मंगाई थी ये, तो ये मैंने Nayasa की ही मंगाई थी। दूसरा जो है ये है स्पीकर्स, ये मैंने मंगाया है A one eight zero X speakers. तो ये हैं वायरलेस ब्लूटूथ वाले स्पीकर हैं। तो ये कुछ इस तरीके से हैं, आप देख सकते हैं। इसमें एल ई डी है और यू एस बी वगैरह लग सकती है, ऑक्स केबल लग सकती है, विदाउट वायर चलते हैं ये। ब्लूटूथ से आप अपने फ़ोन से प्ले कर सकते हैं। तो ये मैं चला के देखूंगी अभी। इसका भी जो प्राइस है वो मैं आपको बता दूंगी। इसकी मैनुअल है, विद रिमोट आया है और ये इसकी केबल्स वगैरह हैं स्पीकर लगाने के लिए। ये इसके सेल दे रखे हैं यहाँ पे छोटे छोटे रिमोट के लिए, और बढ़िया स्पीकर्स लग रहे हैं मेरे को। तो ये जो है ये भी कल मैंने लाइटनिंग डील में ही मंगाया था, तो इसमें लिखा भी हुआ है, आप देख पा रहे होंगे, ब्लूटूथ से चलते हैं आराम से। तो ये मैं ज़रूर जो है किसी व्लॉग में आपको चला के दिखाने वाली हूँ। इसका नाम है F N D A one eight zero X high wireless Bluetooth speakers. तो एक ये मंगाए थे, तो इनका अभी मैंने भी ट्रायल नहीं किया है इनका, तो वो मैं आपको बताऊंगी जब ये चलेंगे कैसा लगता है। और नीचे जो है ये आ, मैंने एक बास्केट मंगाई है। तो ये जो है ये है कपड़ों के लिए चाहिए थी एक बास्केट। तो आज कूपर जो है वीडियोस बनवाने के मूड में नहीं है, तब परेशान करता है देखना, इसको सारी चीज़ें देखनी है। कूपर उधर चल। तो ये इस तरह की बास्केट है, तो आप देखेंगे ये रिवर सही है, क्योंकि कपड़े डालने के लिए हमारे को गंदे कोई भी चीज़ नहीं थी। और उसके बाद जो है ये चीज़ मैंने पहले भी मंगाई थी, न्यूट्री ब्लेंड वंडर शेफ़ का, और ये मैंने सेकंड टाइम जो है मंगाया है। तो ये मैं आपको दिखाती हूँ, ये है वंडर शेफ़ का nutri blend purple, purple colour का है। मेरे घर पे पहले जो था, जो मैंने पहले मंगाया था वंडर शेफ़ का, वो ब्लैक कलर में था और ये मुझे उससे काफ़ी अच्छे डिस्काउंट पे मिला है। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ ये ओपन करके। ये मैंने Amazon से मंगाया है, पिछली बार मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगाया था जो कि चौबीस सौ कुछ का था, और ये मैंने I think one nine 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 यानी टू थाउजेंड कुछ का है, तो चार सौ पाँच सौ रुपये डिस्काउंट पे है ये वाला। तो ये है बहुत ही सुंदर पर्पल कलर का। आपको याद होगा पहले मेरे पास ब्लैक था, तो ये कमाल की चीज़ है क्योंकि मैं स्मूदीज़ बहुत बनाती हूँ और मसाला वगैरह करने के लिए भी एक ये इसका कैप है। तो पर्पल कलर बहुत ही सुंदर लग रहा है ये मसाला वसाला बनाने के लिए, ग्राइंड करने के लिए। और ये जो है ये है मैजिकल ब्लेंडर, ये इतना बढ़िया है, मेरे को बहुत सही लगता है ये वंडर शेफ़ का ये ब्लेंडर। तभी मैंने ये दोबारा मंगाया क्योंकि इसके बिना मेरा काम नहीं चल रहा था। न्यूट्री ब्लेंड, ये पूरी बुकलेट है, इसके अंदर रेसिपीज़ होती हैं, सारी चीज़ें शेयर की हुई हैं। संजीव कपूर का I think है ये प्रोडक्ट वंडर शेफ़। और ये बाकी के इसके आते हैं इसके साथ वारंटी कार्ड। तो वारंटी कार्ड जितने भी आप प्रोडक्ट्स लो, जब मैंने फ्रिज लिया था उसका, और जैसे ये है इसका, इन सब के वारंटी कार्ड रखने बहुत ज़रूरी हैं ताकि अगर कोई दिक्कत हो तो वो पार्ट या वो चीज़ जो है वो आप चेंज करा सकें। तो ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। तो इसको चला के देखूंगी, जब यूज़ करूंगी तब पता लगेगा। अभी तो बस मैं आपको जस्ट दिखा रही हूँ सारी चीज़ें। तो ये भी जो है बहुत ही अच्छा है। इसके बाद एक ये मैंने मंगाया है टॉयलेट ब्रश स्क्रॉच ब्राइट का, ये भी डील में था, तो ये मैंने एक ले लिया है ये वाला ब्रश यहाँ से। और इन सब के प्राइस जैसा कि मैंने बताया मैं स्क्रीन पे भी दे दूँगी जिस प्राइस पे मुझे मिले हैं, और दूसरा आ, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इन सारे प्रोडक्ट्स के लिंक दे दूँगी ताकि अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो आप वहाँ से ख़रीद सकते हैं। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ ये। तो ये जो है ये मैंने मंगाया है बर्तनों के लिए एक बास्केट धोने के बाद रखने के लिए, क्योंकि मेरा जो है बहुत छोटा है साइड वाला पोर्शन, उसमें बड़ा वाला टोकरा जो है वो आ नहीं सकता था, तो ये मुझे परफेक्ट साइज़ लगा है। तो इसमें बहुत सारे जो हैं कलर्स थे अवेलेबल, प्लास्टो वर्ड इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे रखने के लिए सिंक के साइड में।
तो इसको आपको रखना पड़ता है इस तरह बना के, ताकि जो है नीचे वाली साइड से यहाँ से पानी जो है निकलता रहे। इस तरह से आपको रखना पड़ेगा इसको, प्लेट को। तो जैसे ये जो है इस इस वाली प्लेट के ऊपर ऐसे रखा जाता है, ये इसको ऐसे रखा जाता है ताकि जो बर्तनों का सारा पानी है वो इसके नीचे आ जाए। और बहुत अच्छी प्लास्टिक लग रही है, प्लास्टोवर्ड। और ये हो गया चम्मच वगैरह रखने के लिए, तो आप इसको कहीं पर भी जो है इस तरह से अड़ा सकते हैं। ऐसे इसको आप इधर अड़ा दो चम्मच वगैरह रखने के लिए। तो अब जो है बर्तन बिखरेंगे नहीं, क्योंकि आ, मेरा बहुत ज़्यादा <laughs> बुरा वाला हाल हो रहा था, मैं बर्तन धो रही थी, इधर उधर बिखर रहे थे सारे। तो ये इस तरीके का टोकरा है जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल है, देख ही पा रहे हैं। तो यही सारे प्रोडक्ट्स जो है मैंने मंगाए हैं Amazon से अभी। तो एक ये वाली बास्केट हो गई, एक ये हो गया, और ये टोकरा है, स्पीकर्स हैं, साथ में Wonderchef और गाला का ब्रश है। ये जो इधर ये सब प्रोडक्ट्स पड़े हैं, तो अभी इन सबको मैं रखती हूँ। और ऊपर जो है बैठा हुआ है अभी यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, अगर आप इनमें से कोई भी प्रोडक्ट लेना चाहते हो, और मैं जितने प्रोडक्ट्स ले रही हूँ, मैं मंगा रही हूँ और मैं आपके उनके बारे में बता रही हूँ, तो आप वो डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पे क्लिक करके ले सकते हैं। वहाँ से आपको इजीली जो है अवेलेबल होंगे। और ये काफ़ी ज़्यादा जो है समर सेल चलता रहता है उस पर Amazon पे, तो समर सेल में जो है काफ़ी अच्छे प्राइस के ऊपर आपको ये सब आइटम्स जो हैं मिल जाते हैं। अब जो स्पीकर्स है, ये वाले जो स्पीकर्स हैं, इनको मैं चला के ज़रूर देखूंगी और आपको मैं किसी ना किसी व्लॉग के अंदर जो है ज़रूर आपको बताऊंगी। तो चलिए मैं एक बार निकाल के ज़रूर दिखा देती हूँ आपको। तो ये देखिए, ये इस पर लिखा हुआ है L E D display, U S B लग सकती है, एफ एम है, रिमोट से चलता है। यहाँ पर आप जो है अपना पेन ड्राइव वगैरह सीधा लगा के सॉन्ग्स जो है प्ले कर सकते हैं। तो बहुत ही अमेजिंग जो है ये स्पीकर है, एफ एन डी का लग तो रहा है। अब चला के हम देखते हैं, मैं और कूपर एंजॉय करते हैं थोड़ा सा म्यूज़िक, उसके बाद एक कूपर नो। तो ये सारी जो है इसकी केबल्स हैं पीछे लगाने के लिए, क्योंकि इसके साथ दो स्पीकर्स हैं वो अटैच करने के लिए। बहुत सिंपल होता है इसको असेंबल करना, इसको बहुत सिंपल है इसको अटैच करना। इसके साथ स्पीकर्स वगैरह कोई बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं होता इन सब प्रोडक्ट्स को लगाने के लिए, क्योंकि बहुत ही सिंपली यहाँ पीछे लीड्स वगैरह दे रखी हैं। तो ओवरऑल जो है ये सारे प्रोडक्ट्स मुझे Amazon के काफ़ी ज़्यादा पसंद आए हैं, है ना कूपर? कूपर को पसंद आए हैं भाई, कूपर को पसंद आए हैं। वो भी मेरे साथ आज रिव्यू करा रहा है, तो मैंने और कूपर ने आज मिलकर जो है Amazon का रिव्यू करा है। तो ठीक है फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नई वीडियो में। Bye bye.